सबसे पहले तो मैं वह सब्सक्राइब विल्कम तो आए एनस फुर्ट थैंक्यू सो मच अफरन्टू की बात की जाए तो आप अज़ा सोचल वीडिया इंफ्लेंसर से एक्टिंग के उसमें आवी हैं क्या कहींगे उसके बारे में कैसी रही आपकी जर्णी अभी जब की? जैसा कि मैं सबसे कहती हूँ यह जर्णी एकदम फिल्म की तरह है बड़ा ही संजोग की बात है कि मैं परदे के सामने अब परफॉर्म कर रही हूँ और सोशल मीडिया इंफ्लूएंजर से एक्टर बनने में अपने आप में बहुत सारे चैलेंज़ हैं और बहुत महनत लगती है तो खुशकितम समझती हूँ कि मुझे यह मौका मिला अपहरंट 2 की बात की लिए था अपने यह रोल कैसे बात किया के क्या पेंज़ी इसके बारा के कैसे मिली आपो यह रोल तो यह जादा लोग नहीं जानते हैं पर अपहरंट सीजन वन में मैं क्रियेटिव डिरेक्टर की तरह काम कर रही थी और उसमें एक छोटा सा पार्ट था जिसके लिए हम कास्टिंग नहीं कर पाये थे वो पार्ट मैंने खुदी ही साड़ी पहन के कर डाला था और उसके बाद वो वाइरल हो गया और बहुत प्यार मिलने लगा लोगों का और लोगों ने नाम रख दिया इंटरनेट की जनता ने नाम दे दिया बीसी आंटी तो फिर उस से मैंने एक इंस्टेग्राम पेज शुरू कर दिया और ऐसे करते करते वो इंस्टेग्राम पेज भी काफे पॉपिलर हो गया और सीजेन टू में फिर एकता काप पूर मैम ने बोला कि अब तो तुम्हें बड़ा किरदार निभाना पड़ेगा तो एक लाइन से कहते हैं एक लाइन इतनी शिदत से मैंने बोली कि उसके चलते मुझे पूरा प्रॉपर रोल मिल गया जैसा कि आपको पता है कि अफरन में सभी मंजे हुए कलाकार है अरुनोदे सिंग है निधी सिंग है और यह लोग सब बहुत जादा काम किये हुए मेरे लिए मेरा पहला तजुर्बा था कैमरे के आगे आक्टिंग करने का तो इन सभी लोगों ने बहुत सपोर्ट किया मेरे निर्देशक संतोष सिंग ने बहुत हेल्प किया बहुत पेशंटली काम हमसे लिया तो चैलेंजिंग इसलिए था कि अपने परिवार से 25 दिन दूर सर्बिया में मैं रह रही थी तो एक होमसिकनेस हो रही थी और एक माँ अपने बच्चे से इतने दिन दूर काफी मुश्किल होता है पर बहुत ही परिवार जैसा मौहल था सेट पर और सभी सहकलाकारों ने बहुत प्रोचाहन दिया सरलता से सिखाया कि कैसे कैमरे को फेस करना है कहां से लाइट आएगी कैसे आपको समभाद बोलने हैं तो वो बहुत उन लोगों ने सपोर्ट किया उसके चलते यह जर्णी पॉसिबल हो पाई यह वैप सीरीज के प्रोमो देख रहे था है तो प्रेकर देख रहे हैं तो कैसे आपने इस सीरीज को आपने कैसे कुछ पहले लिया आपने रूटीन में ऐसे लग रहे हैं कि मतलब आप बहुत सालों से आपने यह तो इसका श्रे जो इतनी सारी गालियां है उसका श्रे तो लेखकों को जाता है सिद्धार सेन गुपता और वरुन बडूला उन्होंने ऐसे डायलोग मेरे लिए लिए लिखे और मैंने उन्हें बहुत मेहनत से परफॉर्म किया और बड़ी सेहचता से वो गालियां मेरे इन तो लोगों को लगता है कि और जरूर गाली देती होगी पर ऐसा बिलकुल नहीं है हमारा जोक ये था किरदार का कि पहले सीजन में भी उसको फोन करके कोई गाली दे रहा है वो गाली रिपीट करती है और वैसे ही सीजन टू में रुद्र श्रिवास्तव जो गालीयों क बहुत हसे अभी भी मुझे बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पर बेचते हैं और कहते हैं कि बहुत मजा आ गया एक तब आपके बात की जाए तो अब लग आप कर आप सोशल मीडिया एक जालू की आपकी जर्नी कैसी हैं कि कुछ पॉजिटक पॉजिटक कमेंट भी आता है कर आप कैसे देती हैं चीज को हर चीज की अच्छाई और बुराई होती ही है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि social media influencer बनना भी by chance वाली बात थी, कि एक meme viral हो गया, तो उससे अपना page शुरू कर दिया, फिर दीरे-दीरे film reviews करना शुरू किया, film reviews कर रही थी, तो teacher student वाले video करना शुरू कर दिया, जो बहुत viral हो गये, तो मैं बड़े जिम्मेदारी से ये काम निभा रही थी क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कोई भी political तरीके की बाते मैं करूँ अपने page पे, या कोई नफरत फैलाने वाली बाते करूँ, मैं मजाक, व्यांग के रूप में ही लोगों को entertain करना चाह रहे थी, लेकिन वो कहते हैं ना कि हर चीज की अच्छाई भी होती है, बुराई भी होती है तो कुछ लोग बहुत पसंद करते थे कुछ लोग गालिया लिक लिक के भेशते थे और especially मेरे मुटापे से कई लोगों को बहुत जादा तकलीफ है और in fact अभी भी रिसेंटली एक influencer है उनका नाम में नहीं लूंगी उन्होंने काफी सारा बोला social media पे की अरे इनको cast कर लिया एक मोटी औरत को कोई खुबसूरत औरत को cast करते तो ऐसी सोच जो है वो अब क्या है किसी के मुँपर तेफ तो लगा नहीं सकते तो उसको pinch of salt के साथ ले लेना चाहिए और अगर हम आज 2022 में बैठके लोगों को उनके शरीर के हिसाब से और उनके color के हिसाब से अगर judge कर रहे हैं तो बड़े शर्म की बात है दुनिया बहुत आगे पहुँच गई है किरदार को किरदार की तरह प्यार करना चाहिए ना कि उनके अगर वो कहते हैं इनर ब्यूटी की सब लोग बात करते हैं लेकिन घूम पिर के सुई वहीं आके अटक जाती है कि रहे खुबसूरत औरत को भेजना चाहिए था तो इस सोच से मुझे काफी problem है पर ट्रोलर्स को मैं बिल्कुल तवज्जो नहीं देती हूं मैं खुश हूं और खाखा के एकदम मोटी हो रही हूं तो किसी को इस से problem है तो प्लीज मुझे देखा ना कीजिए आपके रोल की बात की अपरटू में तो किस टाइप का रोल है और कहां ये अरुद्र सिंग के साथ अब कहां जा रही है तो सीजन वन अफरण का इंडिया में था और इंडिया में जो रुद्र शिवास्तव की लाइफ में गडबड़े होती है का अफरण का केस होता है तो वो बहुत ही छोटे स्केल पे कम बजट पे हम लोगों ने वो बनाया था अफरण सीजन वन पर उसको इतना लोगप्रियता मिली इतना प्यार मिला लोगों को कहानी बहुत पसंद आई तो मेरा मानना है कि कहानी अगर अच्छी हो तो लोग उसको पसंद करते हैं तो जब हम सीजन टू लिख रहे थे तो हमको चैलेंज भी बड़ा करना था और हम लोगों को ये भी सोचना था कि कैसे जो पहले हम देख चुके हैं उससे अलग दिखाई दे तो तब ये सोच आई कि हम लोग इसको इंटरनाशनल लेकर जाते हैं और बहुत सारी कंट्री से हम लोग कंसिडर कर रहे थे कि कहां जा सकते हैं ऑन सर्भिया पर्फेट कंट्री है हम लोगों को मिली क्योंकि वहां का वेदर वहां के लोकेशन इतने खुपसूरत हैं तो इस बार चैलेंज ये है कि रुद्र श्रिवास्तव इंटरनाशनल अफरन करने जा रहे हैं और उनका साथ दे रही हैं गिलॉरी और उनके साथ जा रहे हैं दुबेजी याने सानन्द वर्मा और ये तीनों मिलकर अपने देश में तो इनको कोई पूछ नहीं रहा है ये विदेश में जाके क्या हंगामा करेंगे ये कहानी है और अपने आप में वन लाइन इतना मज़िदार है कि आप जब शो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे विदेश कंट्री में जाके ये इंडियन्स पूरी भसड फैला रहे हैं आपके हिसाब से क्या यूएसपी रहेगी लिगों को क्यों देखना चाहिए अपरन टू को देखने की सबसे बड़ी यूएसपी ये है कि कहानी जबरदस्त है हमारा एक डायलॉग भी है कि इस बार कहानी ब्लॉक बस्टर है तो कहानी के लिए आप लोगों को जरूर देखना जो उमीद करते हैं कि इस बार सबका कटेगा दुबारा बड़ा वाला कटेगा तो ब्रेस यॉसेल्फ इंजॉई कीजिए सीजन टू को और प्लीज बताइए आप लोगों को कैसा लगा